नमस्कार विद्यार्थियों, एजुकेशन प्वाइंट हरियाणवी पर आपका स्वागत है। तो विद्यार्थियों, आइए आज करते हैं कक्षा _9th का bachche Kam par ja rahe h कविता के अभ्यास के प्रश्नोत्तरों को। तो ध्यानपूर्वक देखिए, आप मेरे साथ बने रहिए। पहला जो प्रश्न है, कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने तथा विचार करने पर आपके मन मस्तिष्क में जो चित्र उभरता है उसे लिखकर व्यक्त कीजिए। कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने से हमारे मन में कुछ गरीब बच्चों की अत्यंत दयनीय स्थिति का चित्र उभरता है। आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण उनका बचपन खो गया है। अपनी तथा अपने परिवार की जिम्मेदारियों को उठाते ये दो हाथ निरंतर क्रियाशील हैं। इनकी आंखों में कुछ सपने हैं जिन्हें पूरा करने में ये असमर्थ हैं। अगला प्रश्न है, कवि का मानना है कि बच्चों के काम पर जाने की भयानक बात को विवरण की तरह न लिख करके सवाल के रूप में पूछा जाना चाहिए कि काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे। कवि की दृष्टि में उसे प्रश्न के रूप में क्यों पूछा जाना चाहिए। बच्चों की स्थिति के जिम्मेदार केवल समाज के लोग हैं। समाज को जागरूक करने के तथा इस समस्या के समाधान के लिए प्रयत्न करने पर विवश करने के लिए समाज के समक्ष इन प्रश्नों को पूछना उचित एवं न्याय उचित है। अगला प्रश्न है, सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चे वंचित क्यों हैं? तो भाई, सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चे वंचित होने का एकमात्र कारण समाज में व्याप्त वर्ग विभेद है। निम्न श्रेणी के बच्चों की आर्थिक स्थिति खराब है। अपने परिवार का भरण पोषण करने के लिए वे आय का जरिया मात्र बनकर रह गए हैं। जहां आजीविका के लिए आर्थिक तंगी हो, वहां मनोरंजन के साधन तथा जीवन के अन्य सुख सुविधाओं की कल्पना करना अभी असंभव जान पड़ता है। तो विद्यार्थियों, बने रहिए आप मेरे साथ एजुकेशन पॉइंट हरियाणवी पर। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन को दबा लेना है ताकि मेरा आने वाला हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो अगला प्रश्न है, दिन प्रतिदिन के जीवन में हर कोई बच्चों को काम पर जाते देख रहा है, फिर भी किसी को कुछ अटपटा नहीं लगता। इस उदासीनता के क्या कारण हो सकते हैं भाई?
आज का मनुष्य इतना आत्म केंद्रित हो चुका है कि उनके पड़ोस की घटना की खबर भी उसे कभी कभी लगती है। मनुष्य अपनी परेशानियों को सुलझाने में इतना व्यस्त है कि किसी और की परेशानी की तरफ देखने की फुर्सत नहीं है। लोगों को आ, कम कीमत में अच्छे श्रमिक मिल जाते हैं, इसलिए उनके विरुद्ध कदम उठा करके वे स्वयं को इस सुख से वंचित नहीं करना चाहते हैं। अगला प्रश्न है, आपने अपने शहर में बच्चों को कब कब कहाँ कहाँ जाते आ, काम करते देखा है? शहर में अक्सर बच्चे दुकानों में काम करते नजर आते हैं, ढाबों में बर्तन साफ करते नजर आते हैं, बड़े बड़े दफ्तरों में चाय देते नजर आते हैं, बस में भी काम करते हैं। घरों में अक्सर बच्चे, अक्सर कम उम्र के बच्चे ही काम करते देखे गए हैं। अगला प्रश्न है, बच्चों का काम पर जाना धरती के एक बड़े हादसे के समान क्यों है? तो भाई आज के बच्चे कल का भविष्य हैं। यदि समाज में बच्चों की प्रगति पर अंकुश लगा दिया जाए तो देश का जो भविष्य है वो अंधकारपूर्ण हो जाएगा। हमारा देश एक प्रगतिशील देश है, बच्चे भी इस प्रगति का एक अभिन्न अंग हैं। सभी बच्चे एक समान हैं, उनको बचपन से वंचित करना समाज के लिए अमानवीय कर्म है। <clears throat> इसीलिए यह हमारे समाज के लिए अभिशाप है। सबसे पहले तो समाज की यह कोशिश होनी चाहिए कि ऐसे बच्चों को अन्य सभी बच्चों की तरह पढ़ने लिखने तथा समाज के आगे बढ़ने का मौका मिलना चाहिए, या फिर उनकी सहायता करने के लिए सरकार तथा समाज से सहायता की मांग करनी चाहिए। अगला प्रश्न है, काम पर जाते किसी बच्चे के स्थान पर अपने आप को रखकर देखिए, आपको जो महसूस होता है उसे लिखिए। काम पर जाते बच्चे के स्थान पर यदि मैं स्वयं को रख, स्वयं को रखेंगे तो हमें अपनी स्थिति अत्यंत कष्टदायक लगेगी। दूसरे बच्चों के को खिलौने से खेलते और स्कूल जाते देख हमारे मन में तरह तरह के प्रश्न उभर कर आएंगे। हम स्वयं उनके समक्ष हीन महसूस करेंगे। आपके विचार से बच्चों को काम पर क्यों नहीं भेजा जाना चाहिए, उन्हें क्या करने के मौके मिलने चाहिए? भाई मेरे विचार से <clears throat> बच्चों को इस काम के लिए, बच्चों को काम पर इसलिए नहीं भेजना जाना चाहिए क्योंकि इससे बच्चों का बचपन नष्ट हो जाता है। वे जीवन भर के लिए मौजूद के लिए मजदूर बन करके रह जाते हैं। तो वे बच्चों का काम पर जाना समाज के माथे पर कलंक है। इस कलंक से बचने के लिए बच्चों से बाल मजदूरी नहीं करवानी चाहिए। भाई वर्तमान युग में सभी बच्चों के लिए खेल कूद और शिक्षा के समान अवसर प्राप्त हैं। इस विषय पर वाद विवाद आयोजित कीजिए।
ये है ना प्रश्न खुद स्कूल में टीचर के सामने करना है। अगला है, किसी कामकाजी बच्चे से संवाद कीजिए और पता लगाइए कि वह अपने काम करने की बात को किस तरह से भाव में लेता है। जब वह अपनी उम्र के बच्चों को खेलने पढ़ने के लिए जाते देखता है तो कैसा महसूस करता है। छात्र किसी कामकाजी बच्चे से स्वयं संवाद करे और उसके मनोभावों का पता लगाए। अगला है, बाल श्रम अपराध है फिर भी बच्चों को काम करते हुए देखा जा सकता है, इसके क्या कारण हो सकते हैं? बाल श्रम अपराध है फिर भी हम बच्चों को काम करते हुए देखते हैं, कई कारण हो सकते हैं। इसे सबसे पहला कारण गरीबी है, दूसरा मूलभूत उनकी ज़रूरतें पूरी न होने पर माँ बाप उन्हें काम पर भेजने को विवश हो जाते हैं। इसके अलावा लोगों की स्वार्थी प्रवृत्ति तथा संवेदनशीलता के कारण बच्चे काम पर करते हुए देखे जा सकते हैं। बच्चे बहुत छोटे बच्चे पंक्ति में के आलोक में स्पष्ट कीजिए कवि किस बात पर बल देता है। बच्चे बहुत छोटे बच्चे के माध्यम से कवि इस बात पर जोर देता देना चाहता है कि आ, काम पर जाने के लिए जो है ना विवश बच्चों की उम्र नहीं होती है, वे इस वे काम पर जाएं। इतने छोटे बच्चों को खेलना कूदना पढ़ना लिखना चाहिए। इतनी छोटी उम्र में काम करने का से इनका बचपन है वो नष्ट हो रहा है। बाल श्रम क्या है? बच्चे काम पर जा रहे हैं, इसे रोकने के लिए आप क्या सुझाव देंगे? छोटे छोटे बच्चों से काम करवाना बाल श्रम कहलाता है। इससे महसूस सॉरी इसमें मासूमों का बचपन छिन जाता है, वे पढ़ लिख नहीं पाते हैं, जिससे उनका भविष्य अंधकारमय हो जाता है। सरकार द्वारा इसे अपराध घोषित किया जाना चाहिए और इसे रोकने के लिए सुझाव कुछ सुझाव सरकार सुझाव हैं। सरकार को अत्यंत गरीबी को मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध करवानी चाहिए ताकि गरीबों के गरीबी के कारण वे अपने बच्चों को काम पर न काम पर भेजने के लिए विवश न हो। तो विद्यार्थियों, इस प्रकार हमने ये कर लिए आज बच्चे काम पर जा रहे हैं कविता के सारे प्रश्न। बने रहिए मेरे साथ एजुकेशन प्वाइंट हरियाणवी पर और करते रहिए अपना विषय। यदि चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं अगले वीडियो में।